अच्छा जी, अ, अब हमारे पास जो है वो हमने लास्ट लेक्चर के अंदर डिमांड और सप्लाई के बारे में बात की थी। अब जो नेक्स्ट है वो हमारे पास Law of Demand है। अच्छा, अब Law of Demand होता क्या है, इसको डिस्कस करने से पहले आप पहले इसके वर्ड्स को देखें। इसमें जो तीन वर्ड्स यूज़ हो रहे हैं इस सेंटेंस के अंदर, वो एक लॉ है, एक तो ऑफ है, ऑफ को तो रहने दें, दूसरा जो है वो डिमांड है हमारे पास। अच्छा, अब Law of Demand के अंदर जो लॉ है, जब किसी भी चीज़ के साथ लॉ लगाया जाता है ना दोस्त, तो ये बात जहन में रखना कि ये प्रैक्टिकली पॉसिबल है, तभी हमने उसके साथ लॉ लगाया हुआ है। यानी Law of Demand में जो भी बात हम करने जा रहे हैं ये प्रैक्टिकली पॉसिबल है। अब देखें, किसी भी चीज़ को ना प्रैक्टिकली पॉसिबल होने के लिए ना बहुत सारी चीज़ों को जहन में रखना ज़रूरी होता है। यानी इसकी एग्जाम्पल कुछ यूँ ले लें कि जैसे लेट सपोज आपने ऑफिस खोला या आपने घर ख़रीदा या आप अपने कमरे में एसी लगवा रहे हैं। गौर से सुनिएगा, अब एसी की कंपनी आपको कहती है कि भाई ये एसी आप लगाएँ, आप देखें आपका कमरा ऐसा चिल होगा कि आपकी सोच है। आपने कहा है बेहतरीन यार, ज़बरदस्त। आप एसी खरीद के घर ले गए, आपने घर में जाके जो है वो एसी लगाया, आपने एसी ऑन किया, एसी ठंडी हवा तो फेंक रहा है, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि वो कमरा ठंडा ही नहीं करके दे रहा। अब देखें, बात सॉरी गौर से सुने, एसी वालों ने आपको क्या कहा था कि ये कमरा आपका ठंडा कर देगा, चिल कर देगा। एसी कूलिंग कर रहा है, बिल्कुल कर रहा है, कमरा नहीं ठंडा हो रहा, या तो कमरे का साइज बहुत बड़ा है जिसकी वजह से कमरा ठंडा नहीं हो रहा। आपने कहा नहीं यार कमरा भी नॉर्मल है लेकिन फिर भी ठंडा नहीं हो रहा। तो अब क्या हुआ, आपने फो-, कंपनी फ़ोन किया, आपने कहा भाई ये तो कमरा ठंडा नहीं कर रहा है, आपने कहा था चिल करेगा। जब कंपनी वाले आए तो उन्होंने एसी वैसी चेक किया, उन्होंने कहा यार ये तो बिल्कुल सही है। अच्छा, उसने देखा तो आपके ना खिड़की खुली हुई थी और दरवाज़ा भी खुला हुआ है, तो उसने कहा यार ये आप जब एसी चलाते हो तो आप ये खिड़की और दरवाज़ा तो बंद करते होगे ना। और उसने कहा नहीं मैं तो नहीं करता, <laughs> मैं तो जो है वो खिड़की और दरवाजे खुले छोड़ता हूँ। उसने कहा अल्लाह के बंदे, जब तुम खिड़की और दरवाजे बंद नहीं करोगे तो कूलिंग होगी कैसे? तो कहने का मतलब क्या समझ में आया, एसी कूलिंग करेगा, ये होने के लिए खिड़की और दरवाज़ों का बंद होना ज़रूरी है। इसी तरीके से Law of Demand practically possible है, ये चीज़ प्रैक्टिकली हो सकती है जो भी बात हम इसमें करने जा रहे हैं, लेकिन उस कॉन्सेप्ट को, Law of Demand के कॉन्सेप्ट को अप्लाई करने के लिए खिड़की और दरवाजे बंद होना ज़रूरी है, मतलब बहुत सारी चीज़ों का बंद होना ज़रूरी है। अब हम इकोनॉमिक्स में या अंग्रेज़ी में बंद होने की तो बात नहीं कर सकते, तो हम इसकी जगह कहते हैं कि Law of Demand के कॉन्सेप्ट को अप्लाई करने के लिए बहुत सारी चीज़ों का कांस्टेंट होना ज़रूरी है। तो बंद होना ज़रूरी है कि जगह हमने क्या वर्ड यूज़ कर लिया, कांस्टेंट होना ज़रूरी है। तो हमें क्लियर यहाँ पर यह हुआ कि Law of Demand के कॉन्सेप्ट को अप्लाई करने के लिए बहुत सारी चीज़ों का कांस्टेंट होना ज़रूरी है। पहली बात तो आपने ये जहन में बिठानी है। अब हम सीखेंगे कि Law of Demand में बात क्या हो रही है। देखो, Law of Demand में बात करने के लिए मेरे पास दो चीज़ें होना ज़रूरी हैं। पहली चीज़ मेरे पास प्राइस होना ज़रूरी है, दूसरी चीज़ मेरे पास क्वांटिटी होना ज़रूरी है। प्राइस किसे कहते हैं? प्राइस का मतलब मार्केट प्राइस भी है, जिसमें हम ये कह सकते हैं कि जितने में वो प्रोडक्ट मार्केट में बिक रहा है। हम किसी भी प्रोडक्ट की बात कर लेते हैं, फ्रूट्स ले लो, क्लोथ्स ले लो, गारमेंट्स ले लो, गाड़ियाँ ले लो, सेलफोन्स ले लो, कंप्यूटर्स ले लो, लैपटॉप्स ले लो, कुछ भी। तो किसी भी प्रोडक्ट के बारे में जब तुम बात करोगे तो पहली चीज़ उसकी कीमत होती है। कीमत को आप प्राइस, मार्केट प्राइस कह सकते हैं, यानी जितने में वो प्रोडक्ट मार्केट में बिक रहा होगा। दूसरी क्वांटिटी की बात हो रही है, क्वांटिटी डिमांडेड की बात हो रही है यहाँ पर, यानी लोग कितनी मिकदार में वो प्रोडक्ट खरीद रहे हैं। तो क्वांटिटी डिमांडेड का मतलब हुआ एक तरीके से कितने प्रोडक्ट्स उसके बेचे जा रहे हैं या खरीदे जा रहे हैं, यानी टोटल यूनिट्स सोल्ड, जितने यूनिट्स बाय किए जा रहे हैं, खरीदे जा रहे हैं या बेचे जा रहे हैं। तो कहने का मकसद क्या हुआ कि Law of Demand को समझने के लिए कितनी चीज़ों का होना ज़रूरी है दोस्त? दो चीज़ें होना ज़रूरी हैं, एक प्राइस और दूसरा क्वांटिटी डिमांडेड। प्राइस का मतलब मार्केट प्राइस, यानी जितने में प्रोडक्ट बेचा जा रहा है, और क्वांटिटी डिमांडेड का मतलब जितना खरीदा जा रहा है। ठीक है, अब Law of Demand को समझने के लिए कितनी चीज़ों का होना ज़रूरी है? दो, एक प्राइस और दूसरा क्वांटिटी डिमांडेड। अब देखें, आप किसी को बता रहे होते हैं या लिख रहे होते हैं या किसी को समझा रहे होते हैं तो आप दो चीज़ें दो चीज़ें बोल रहे हैं बार बार। देखें, दो चीज़ें क्या, इनको दो चीज़ों की जगह हम वर्ड यूज़ करेंगे टू इकोनॉमिक वेरिएबल्स, यानी Law of Demand के लिए दो चीज़ें नहीं, अब हम बोलेंगे Law of Demand होने के लिए दो इकोनॉमिक वेरिएबल्स होना ज़रूरी है, यानी दो चीज़ों को हमने हटाया। अब हम बर्गर बच्चे बन गए, अंग्रेजी इंग्लिश मीडियम, और जब हम इंग्लिश मीडियम में आए तो हमने कहा भाई ब्रो ये कोई चीज़ें वीज़ें कुछ नहीं होती, ये होता है इकोनॉमिक वेरिएबल्स।
तो अब हम क्या बोलेंगे, Law of Demand के लिए कितने इकोनॉमिक वेरिएबल्स होते हैं? दो, एक प्राइस और दूसरा क्वांटिटी डिमांडेड। प्राइस जितने में प्रोडक्ट बेचा जा रहा है, क्वांटिटी डिमांडेड जितना प्रोडक्ट खरीदा जा रहा है। यहाँ तक क्लियर हो जाता है। अब हम Law of Demand पे आते हैं, अब हम समझते हैं। अब Law of Demand हमें क्या समझाता है? Law of Demand हमें यह समझाता है कि किसी भी प्रोडक्ट की जब हम बात करते हैं तो उस प्रोडक्ट के केस में यह होता है कि अगर मैं उसकी प्राइस बढ़ाऊंगा, यानी प्रोडक्ट महंगा कर दूंगा, तो लोग वो कम खरीदेंगे। क्योंकि जब भी किसी प्रोडक्ट की प्राइस बढ़ती है, प्रोडक्ट महंगा हो जाता है, तो लोग वो प्रोडक्ट पहले से कम मिकदार में खरीदते हैं। इसी तरीके से अगर प्रोडक्ट की प्राइस कम हो जाएगी तो लोग वो प्रोडक्ट ज़्यादा खरीदेंगे। तो Law of Demand हमें क्या समझाता है? जब भी प्राइस क्या होगी, कम होगी, क्वांटिटी डिमांडेड बढ़ जाएगी। प्राइस कम होने का मतलब प्रोडक्ट सस्ता हो गया। जब प्रोडक्ट की कीमत गिर गई तो लोग वो पहले से ज़्यादा खरीद सकेंगे, तो क्वांटिटी डिमांडेड बढ़ जाएगी। इसी तरीके से अगर प्रोडक्ट की प्राइस बढ़ जाएगी, प्रोडक्ट महंगा हो जाएगा, तो लोग वो प्रोडक्ट पहले से कम खरीदेंगे, मतलब प्राइस बढ़ने की वजह से क्वांटिटी डिमांडेड कम हो जाएगी। तो क्लियर हमें क्या हुआ? क्लियर हमें ये हुआ कि सर प्राइस और क्वांटिटी डिमांडेड, ये दो जो इकोनॉमिक वेरिएबल्स हैं, प्राइस बढ़ेगी, क्वांटिटी डिमांडेड कम होगी, प्राइस कम होगी, क्वांटिटी डिमांडेड बढ़ जाएगी। अब ये दो जो इकोनॉमिक वेरिएबल्स हैं, ये दोनों आपस में लड़ रहे हैं। आप नोट करो यार, एक बढ़ता है अगला कम हो जाता है, एक कम हो रहा है अगला बढ़ रहा है। मतलब ये जो, जो दो इकोनॉमिक वेरिएबल्स हैं, इन दोनों के बीच में जो रिश्ता है, जो रिलेशनशिप है, ये रिश्ता क्या कहलाता है दोस्त? अब ये जो रिश्ता है हमारे पास, ये रिश्ता क्या कहलाएगा हमारे पास? ये बताओ कि ये दोनों क्या एक दूसरे की बात मान रहे हैं? नहीं सर, एक बढ़ रहा है अगला कम हो जाता है, एक कम होता है अगला बढ़ जाता है। ये दोनों तो मान ही नहीं रहे एक दूसरे की। एक बोलता है दिन है, अगला बोलता है पागल है क्या, चांद निकला हुआ है भाई, रात है बाहर। अगला बोलता है नहीं रात है, तो बोलता है पागल है क्या, सूरज निकला हुआ है बाहर, दिन है। तो दोनों की बन ही नहीं रही। और जब दो चीजों की बनती नहीं है, और ऐसे रिश्ते को आप क्या कहते हैं? कॉम्प्लिकेटेड या टॉक्सिक? नहीं, इकोनॉमिक्स के अंदर हम इसे कहते हैं नेगेटिव इनवर्स इनडायरेक्ट रिलेशनशिप। यानी जब भी दो इकोनॉमिक वेरिएबल्स के बीच में ऐसा रिश्ता हो कि एक बढ़े और एक कम हो, या एक कम हो तो अगला बढ़ जाए, तो ऐसे रिलेशनशिप को हम नेगेटिव इनवर्स या इनडायरेक्ट रिलेशनशिप कहते हैं। तो हमें क्लियर यहाँ पर यह हुआ कि Law of Demand कहता है कि भाई किसी भी प्रोडक्ट की प्राइस बढ़ेगी, क्वांटिटी डिमांडेड कम हो जाएगी, प्राइस कम होगी, क्वांटिटी डिमांडेड बढ़ जाएगी।
ऐसा ही है ना? तो आप इसको थोड़ा सा और अच्छे अल्फाजों में हम क्या बोलेंगे कि Law of Demand कहता है कि किसी भी प्रोडक्ट की प्राइस और क्वांटिटी डिमांडेड के बीच में जो रिलेशनशिप है वो नेगेटिव रिलेशनशिप है। आप इसको नेगेटिव बोल दें, आप इसको इनवर्स बोल दें, आप इसको इनडायरेक्ट बोल दें, भाई बात एक ही है। क्लियर होती है बात? और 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 जो मेन चीज थी वो क्या थी? वो ये थी कि Law of Demand का कॉन्सेप्ट अप्लाई करने के लिए बहुत सारी चीजों का कांस्टेंट होना जरूरी है, जो शुरू में हमने एसी वाली एग्जांपल से इसको समझा। तो क्लियर यहाँ पर ये हुआ कि ये बहुत सारी चीजें कांस्टेंट होना जरूरी है। अब इस पूरे लंबे से सेंटेंस को अगर मैं इंग्लिश में कन्वर्ट करता हूं तो ये बनता है अदर थिंग्स रिमेन कांस्टेंट। ओ भाई, अदर थिंग्स रिमेन कांस्टेंट, बहुत सारी चीजों का कांस्टेंट होना जरूरी है। इतना लंबा करने से बेहतर है हमने एक वर्ड यूज कर लिया, सिट्रस पेरिबस। यानी सिट्रस पेरिबस का मतलब क्या हुआ? बहुत सारी चीजों का कांस्टेंट होना जरूरी है, अदर थिंग्स रिमेन कांस्टेंट। तो इस अदर थिंग रिमेन कांस्टेंट, बहुत सारी चीजों का कांस्टेंट होना जरूरी है, इसकी जगह, इस पूरी लाइन की जगह हम एक वर्ड यूज कर लेंगे, सिट्रस पेरिबस। अब Law of Demand की डेफिनेशन क्या बनी? Sir, according to Law of Demand किसी भी प्रोडक्ट की प्राइस और क्वांटिटी डिमांडेड के बीच में नेगेटिव रिलेशनशिप है, इनवर्स रिलेशनशिप है, इनडायरेक्ट रिलेशनशिप है। मतलब एक बढ़ेगा तो एक कम हो जाएगा, एक कम होगा तो एक बढ़ेगा, और सिट्रस पेरिबस। तो ये हमारे पास Law of Demand की डेफिनेशन थी और स्टेटमेंट थी जो हमने समझी है यहाँ पर। इसके बाद अब हम इसकी ना ग्राफिकल प्रेजेंटेशन की तरफ जाते हैं। जब इसकी ग्राफिकल प्रेजेंटेशन की तरफ जाएंगे तो हमने जो है वो एक प्रोडक्ट रखा और उस प्रोडक्ट को हमने लेट सपोज फ्रूट्स के अंदर हमने एप्पल्स रखे, और ये पता नहीं किस सदी की एग्जाम्पल आपके भाई ने बनाई है। आजकल तो खैर इतने में तो बच्चे भी भीख भी नहीं लेते लोग <clears throat> और हम जो है वो सेब बेच रहे हैं और खरीद रहे हैं, ठीक है जी। अब देखिएगा इसके अंदर लेट सपोज जो प्राइस है <clears throat> वो दस रुपये और दस रुपये में <laughs> लेट सपोज दस के जी सेब आ रहे हैं। तो अब मेरी टीम भी परेशान है कि सर ये आपने कहाँ से ये कीमत आपको मिल रही है, ये सड़े हुए सेब जो होंगे वो भी दस रुपये के हिसाब से दस किलो तो बिल्कुल नहीं मिलेंगे। तो खैर मैंने कहा ना ये पता नहीं किस सदी की बात हो रही है, वो हम बाद में देखेंगे। फिलहाल फॉर एग्जाम्पल हम पाकिस्तान में रहते हुए सिर्फ सोच ही सकते हैं, ऐसा तो हो नहीं सकता। खैर दस रुपए के दस किलो खरीदे जा रहे हैं, तो प्राइस कितनी है सर? टेन, और क्वांटिटी डिमांडेड कितनी है भाई? टेन के जी से।
प्राइस क्या हुई? कम हो गई। प्राइस कम होके नौ रुपये हो गई, मतलब और सस्ता हो गया, ठीक है, सोने पे सुहागा। तो जब ये दस से कम होके नौ हुआ तो जाहिर सी बात है, अभी हम Law of Demand के मुताबिक पढ़ के आए कि अगर प्राइस कम होगी तो क्वांटिटी डिमांडेड बढ़ जाएगी। तो देखें, कीमत कम होके, प्राइस कम होके नाइन हुई, क्वांटिटी डिमांडेड बढ़ के पंद्रह के जी हो गई आपके पास। सेम एज it is, हमने मजीद कीमत कम की, नौ से मजीद हम आठ पे लेके आए, तो क्वांटिटी डिमांडेड पंद्रह से बढ़ के कितनी हो गई? बीस के जी हो गई। तो क्लियर क्या हुआ दोस्त? क्लियर ये हुआ हमें कि सर प्राइस जब जब गिरेगी, Law of Demand के मुताबिक क्वांटिटी डिमांडेड इंक्रीज होगी आपके पास। ये अभी हम पढ़ के आए थे। अब जब हम इसको ग्राफिकली बात करेंगे, अब हम इसकी ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन करेंगे, यानी हम इसका ग्राफ बनाने की कोशिश करेंगे, तो आपको बराबर में यहाँ नज़र आ रहा होगा कि जब हम ग्राफ की बात कर रहे हैं तो ग्राफ के अंदर सबसे पहले आप एक वर्टिकल लाइन ड्रॉ करोगे जो कि वाई एक्सिस कहलाता है, और यहाँ पर आप रखोगे प्राइस, और एक जो है वो हॉरिजॉन्टल एक्सिस होगा जिसे आप एक्स एक्सिस कहते हो, और यहाँ आप रखोगे क्वांटिटी डिमांडेड। क्लियर होती है बात यहाँ तक? अब हमने जो तीन पॉइंट्स बनाए थे, इन तीनों पॉइंट्स को हमने उनकी जगह रखना है। अच्छा, जहां पर ये वाई एक्सिस और एक्स एक्सिस ये दोनों जिस पॉइंट पे टच हो रहे हैं ना एक दूसरे से, वो पॉइंट जो है वो ओरिजिन कहलाता है। जीरो वाला पॉइंट है, ओरिजिन वाला पॉइंट है, तो इसको हम ओरिजिन पॉइंट कहते हैं, जीरो पॉइंट कहते हैं। अब देखें ना, अगर मुझे प्राइस बढ़ानी है तो मैं जीरो से ऊपर की तरफ जाऊंगा, और अगर मुझे प्राइस कम करनी है तो मैं वापस जीरो की तरफ आऊंगा। Same goes with quantity demanded. अगर मैं प्राइस, अ, क्वांटिटी डिमांडेड कम करूंगा तो मैं जीरो की तरफ जाऊंगा, और अगर मैं क्वांटिटी डिमांडेड बढ़ाऊंगा तो मैं जीरो से दूर जाऊंगा। अब पहला पॉइंट मेरे पास कौन सा है? दस का, दूसरा नौ का, तीसरा आठ का। तो भाई जीरो से जब जाएंगे तो पहले आठ आएगा, फिर नौ आएगा और फिर दस आएगा। जब प्राइस आठ है तो क्वांटिटी डिमांडेड कितनी होगी? बीस, ये रही ना। इसी तरीके से जब प्राइस नौ होगी तो क्वांटिटी डिमांडेड कितनी होगी? पंद्रह। तो हमने देखे पॉइंट जोड़ रहे हैं हम, नौ पे पंद्रह है जोड़ दिया, आठ पे बीस है जोड़ दिया, और दस पे दस है जोड़ दिया हमने। क्लियर हो गई बात यहां तक? यानी अब देखें दस थी कीमत, दस क्वांटिटी डिमांडेड थी, तो जब हमने इनको जोड़ा तो इस पॉइंट का नाम हमने रख दिया ए। फिर जब कीमत कम होके नौ हुई तो नौ पे क्वांटिटी डिमांडेड पंद्रह हो गई थी, तो इसको जोड़ के इसका नाम हमने रख दिया बी।
और इसी तरह से 9 से 8 हुई तो 8 पे जब हमने इसको जोड़ा तो ये 20 हो गई क्वांटिटी डिमांडेड और इसका पॉइंट का नाम हमने रख दिया सी। फिर इन तीनों पॉइंट्स को ऑब्वियसली हम स्केल के साथ एक दूसरे से जोड़ेंगे और जब इसको जोड़ेंगे तो ये इस तरीके से लाइन आपके पास बनेगी और ये लाइन जो है इसका नाम जो है वो डिमांड कर्व कहलाएगा। हालांकि ये लाइन सीधी है तो ये थ्योरेटिकली हम बना रहे हैं, तभी हम इसको लीनियर बना रहे हैं, सीधी बना रहे हैं इस तरीके से। ये कर्व की शेप में नहीं बन रही, इसका रीज़न ये है कि हम यहाँ पर एक थ्योरेटिकली बना रहे हैं तो इसकी वजह से, वरना कर्व में बनता है, इसका कोई मसला नहीं है। <clears throat> अब जो डिमांड कर्व है ये वो लाइन है जो इन तीनों पॉइंट्स को एक दूसरे से क्या कर रही है, कनेक्ट कर रही है। एक तो बात ये हो गई। दूसरी बात, अब आपने नोट किया जब प्राइस 10 थी तो क्वांटिटी डिमांडेड 10 थी, पॉइंट का नाम ए था। लेकिन जब प्राइस कम होके 9 हुई तो क्वांटिटी डिमांडेड बढ़ के 15 हो गई थी और आप ए वाले पॉइंट से मूव करके बी वाले पॉइंट पर आ गए। इसी तरीके से प्राइस मजीद कम हुई, क्वांटिटी डिमांडेड मजीद बढ़ी, तो आप बी वाले पॉइंट से मूव करके सी वाले पॉइंट पर आ गए। तो Law of Demand के मुताबिक जब भी आप प्राइस के चेंज होने की वजह से क्वांटिटी डिमांडेड चेंज होती है तो हम एक पॉइंट से मूव करके दूसरे पॉइंट पर आते हैं और इसे हम कहते हैं movement along the curve. Movement along the curve का मतलब होता है कि एक पॉइंट से आप दूसरे पॉइंट की तरफ मूव करते हो एक ही लाइन के ऊपर। दोबारा से, एक पॉइंट से आप दूसरे पॉइंट की तरफ मूव करते हो एक ही लाइन के ऊपर, एक ही लाइन के ऊपर मतलब एक ही डिमांड कर्व के ऊपर। और मूवमेंट अलोंग the curve होने के लिए एक डिमांड कर्व होगा, उसके ऊपर मल्टीपल पॉइंट्स बनेंगे। क्लियर हो गई बात? और ये होने के लिए, मतलब ये मूवमेंट अलोंग the curve होने के लिए Law of Demand का होना जरूरी है। यानी Law of Demand का कॉन्सेप्ट अप्लाई हो रहा होगा तो ही मूवमेंट अलोंग the curve होगी, अदरवाइज नहीं होगा। और मूवमेंट अलोंग the curve का मतलब एक ही लाइन के ऊपर, एक ही डिमांड कर्व के ऊपर एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट की तरफ मूव करना। तो अगर हम इसको फर्दर देखते हैं तो movement from point A to B, यानी ए से बी की तरफ, या फिर बी टू सी, यानी बी से सी की तरफ, is known as movement along the curve and it is only possible in case of Law of Demand. तो आपका भाई भी तो यही कह रहा था यार, और नोट्स भी तो मेरे ही हैं। खैर, तो हमें यहाँ पर कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ कि सर Law of Demand जब भी होगा एक डिमांड कर्व बनेगा, उस एक डिमांड कर्व के ऊपर मल्टीपल पॉइंट्स बनेंगे, एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट की तरफ मूव करना मूवमेंट अलोंग the curve कहलाएगा आपके पास।
ये वाली डायग्राम जो है ये ऐसे ही मैंने इसका सब्सटीट्यूट बनाया हुआ है अंडरस्टैंडिंग के लिए। इसमें भी यही कॉन्सेप्ट है, ए से बी की तरफ आ रहे हैं या बी से सी की तरफ जा रहे हैं, सी से बी की तरफ जा रहे हैं या बी से ए की तरफ जा रहे हैं, तो ये मूवमेंट अलोंग the curve है आपके पास। तो यहाँ तक जो है वो Law of Demand का कॉन्सेप्ट अप्लाई हो जाता है हमारे पास। नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम डिमांड के अदर फैक्टर्स पढ़ेंगे इंशाल्लाह। नेक्स्ट लेक्चर में मुलाकात होती है आपसे। अल्लाह हाफिज़।